छोटी थी मैं, बहुत छोटी भी नहीं, चेहरे से खुश थी, मन में रोई थी मैं। उस शाम के बाद अंकल के सामने कभी भी नहीं गई, किसी को कुछ भी नहीं बताया, बहुत रोई, फिर डर कर संभल गई मैं। हाय डियर यंगर साइना, अभी कुछ दिनों पहले की बात है, मैंने एक छोटी सी लड़की को बिल्कुल उन्हीं हालातों से गुजरते हुए देखा जिन हालातों से मैं गुजरी हूँ या तुम गुजर रही हो। न जाने क्यों उस बच्चे का चेहरा बार बार मेरी आंखों के सामने आ जाता है। आज भी आया तो मैंने सोचा क्यों ना तुम्हारे नाम की एक लेटर लिख दूं। कभी कभी मन करता है कि अपने अंदर का गुस्सा चीख कर बाहर निकाल दूं। मुझे आज भी वो दिन याद है। तुम्हारे साथ हुए हादसे को मुझसे बेहतर और कोई भी नहीं समझ सकता। मुझे अच्छी तरह याद है कि कैसे उस शाम कुछ लोग तुम्हारे घर आए थे। एक अंकल तुम्हारे लिए एक चॉकलेट भी लेकर आए थे, पर 9 साल की तुम उन अंकल के सामने जाने से घबरा रही थी। तुम्हारे मन में उस चॉकलेट का लालच तो आ रहा था, पर तुम अंकल के वो हाथों की अजीब से टच से डर रही थी। तुम उन्हें देखकर अपने कमरे में वापस चली गई, पर पापा ने तुम्हें वापस बुलाया और कहा, बेटा तुम अपनी वो कविता सुनाओ। तुम हिचकिचाते हुए वो कविता सुनाई, सहमी सी आवाज़ में, एक अलग से अंदाज में। फिर उस अंकल ने चॉकलेट देने के बहाने से तुम्हें अपने पास बुलाया और कहा, बेटा आओ मेरी गोद में बैठो और फिर से वो कविता सुनाओ। तुम नहीं जाना चाहती थी, पर पापा ने कहा, बेटा अंकल बुला रहे हैं ना, जाओ। और दादी भी तुम्हें डांटने लगी। तुम डरते डरते उस अंकल के पास चली गई।
और फिर से उस अंकल ने तुम्हें गलत तरीके से टच किया और कान में बोला, बेटा ये लो चॉकलेट, पर किसी को कुछ मत कहना। तुम उनकी गोद से नीचे उतरी और माँ के पास चली गई। जाकर माँ से लिपट पड़ी। माँ ने पूछा, क्या हुआ बेटा? पर कुछ जवाब ना मिलने पर माँ ने बोला कि तुम जाओ यहाँ से, किचन में कुछ गर्म गिर जाएगा तो तुम जल जाओगी। फिर तुम भागी और अपने रूम में चली गई। वहाँ तुमने वो चॉकलेट फेंक दी और बस रोने लगी। फिर थोड़ी देर बाद दादी के बुलाने के बाद आंसू पोंछकर तुम बाहर आई। वो शाम सबके लिए बहुत जल्दी ख़त्म हो गई थी, पर तुम्हारे लिए तुम्हारी ज़िंदगी की वो सबसे लंबी शाम थी। पहले तो अंकल कभी कभी आया करते थे, पर अब वो हर वीक आ जाया करते, फिर वही सब दोहराते। तुम अक्सर यही सोचा करती थी कि अगर वो अंकल इतने बुरे हैं तो सबको क्यों नहीं पता है, और अगर ये सब नॉर्मल है तो मुझे बुरा क्यों लगता है। मैं किसी को कहूँ या नहीं, कहीं सब मुझे डांटेंगे तो नहीं। काफ़ी सालों के बाद जब मुझे गुड टच और बैड टच के बारे में पता चला तो समझ में आया कि गलत मैं नहीं, वो अंकल थे, और उनका वो टच भी गलत था। मुझे चुप नहीं रहना चाहिए था, मुझे माँ और पापा को सब कुछ बता देना चाहिए था कि आखिर क्यों मैं उस अंकल के पास नहीं जाना चाहती थी। काश ये बातें मुझे उस वक्त पता होती, काश ये बातें मुझे कोई उस वक्त समझाने वाला होता। अभी तुम परेशान होगी, तुम्हें पता नहीं है कि तुम्हारी इनसिक्योरिटी सही है या गलत, पर तुम अपने दिल की सुनो। गलत वो अंकल थे और उनका वो टच भी। अगर कोई भी तुम्हारे मर्जी के बिना तुम्हें टच करता है तो उनके इंटेंशन कभी भी अच्छे नहीं हो सकते। अभी जाओ और अपने माँ पापा दादी को ये सब कुछ बता दो, वो तुम्हारी बात सुनेंगे और तुम्हें प्रोटेक्ट भी करेंगे। जब तुम उन्हें बताओगी तो तुम्हें मारेंगे नहीं, डांटेंगे भी नहीं, उस अंकल को सज़ा देंगे। तुम माँ पापा की छोटी सी गुड़िया हो, तुम सही हो, वो अंकल गलत है। पर सुनो, जो गलत काम करता है वो गंदा होता है, जिसके साथ हुआ है वो नहीं। तुम डरो मत, तुम आगे बढ़ो, खुद का हाथ तुम खुद थामो। अगर कोई तुम्हारे साथ गलत कर रहा है तो पुलिस अंकल उसे लेकर जाएंगे और उसे सज़ा भी देंगे।
चुप रहकर तुम खुद को सज़ा मत दो। किसी एक गंदे अंकल की वजह से सब अच्छे अंकल जैसे पड़ोस के शर्मा जी, मैथ्स के टीचर, तुम्हारे मेल फ्रेंड्स और भाई, इन सबसे दूर मत होना। कोई भी टच और बातें बुरी लगे तो तुम अपनी माँ से कहो, माँ तुम्हारा साथ देगी और तुम्हारे हर प्रॉब्लम्स में तुम्हारा भाई भी खड़ा होगा जो तुम्हारी सारी प्रॉब्लम से तुम्हें बचा लेगा। जैसे चुप रहकर मैंने सालों तक खुद को सज़ा दी है, I hope ये लेटर पढ़ने के बाद तुम खुद को इन सब से बचा सको। तुम्हारी साइना। मैंने ये लेटर लिख तो दिया है, पर मुझे अभी भी डर है कि क्या ये लेटर उस 9 साल की बच्ची तक मैं पहुंचा सकती हूँ? पर शायद आप कर सकते हैं। उम्मीद है जब आपका कोई भी दोस्त आपकी तरफ उम्मीद भरी नज़रों से देखे तो उसे नज़रअंदाज ना करे। शायद आप उसकी मदद कर सकते हैं और हमें पूरा भरोसा है आप पर। उम्मीद करते हैं कि आज के इस एपिसोड से आपको कुछ सीखने को मिला है और सही समय पर गुड टच और बैड टच को पहचान कर अपनी और दूसरों की सुरक्षा के लिए सही कदम उठा सकेंगे। तो दोस्तों, don't forget to like, share and subscribe to our Mind Wars YouTube channel. जल्दी मिलते हैं एक नई कहानी और एक नई लर्निंग के साथ। तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड।
जल्दी से प्ले स्टोर पर जाकर mind wars का नया ऐप डाउनलोड कीजिए। खेलिए बहुत सारे quizzes which bridge the gap between studies and your buddies और पाओ गेम्स खेलते खेलते स्टडी करने का मजा। So what are you waiting for? Download the app now.